Indirect assessment for persistent depressive disorder. तो जब हम इनडायरेक्ट असेसमेंट की बात करते हैं या इनफॉर्मल असेसमेंट की बात करते हैं तो हमें पता है कि हम इंटरव्यूज़ की बात कर रहे हैं, हम बेसलाइन की बात कर रहे हैं, हम एक ऐसी असेसमेंट की बात कर रहे हैं जो कि स्टैंडर्डाइज्ड नहीं है, ठीक है। अब जब हम इंटरव्यू करते हैं तो इंटरव्यू करने के दौरान हम बच्चे से और उसके पेरेंट्स से दोनों से डिटेल हिस्ट्री लेते हैं। जब हम चाइल्ड के साथ सेशन ले रहे होते हैं तो उसका मेन पर्पस ये होता है कि we are trying to develop the rapport with the kid. तो जब रैपो बिल्ड होना शुरू हो जाती है, हम उसके रिलेशनशिप के बारे में पूछना शुरू करते हैं, हम उसके साथ कुछ ऐसी बातें करते हैं जो कि उसके इंटरेस्ट का टॉपिक होते हैं, तो that helps us for understanding various thing, ठीक है। अब हम बच्चे से इसमें ये भी पूछ सकते हैं कि उसके जो फैमिली इन्वायरमेंट है वो कैसा है, वो स्कूल में ज़्यादा इंजॉय करता है, वो घर में इंजॉय करता है, उसके अपने सिबलिंग्स के साथ रिलेशनशिप कैसे हैं। तो इस किस्म की जो कम्युनिकेशन है वो करना बच्चे के साथ बहुत ज़रूरी है। That inform you a lot. Then आप उसकी मदर से उसके चाइल्डहुड की हिस्ट्री ले सकते हैं, ख़ास तौर पर उसकी अर्ली डेवलपमेंटल स्टेजेस जो हैं लाइफ की वो कैसी थी, उसका जो मूड था वो बचपन में कैसा था, क्लिंगिंग चाइल्ड था नहीं था, कि मदर कितना अवेलेबल होती थी कितना नहीं अवेलेबल होती थी। तो इस तरह की जो सारी इंफॉर्मेशन है you will try to get from the parents. इसके साथ साथ आपको ये भी इंफॉर्मेशन लेना बहुत ज़रूरी है कि जो बच्चा है वो कितना टाइम जो है वो अपने पेरेंट्स के साथ गुजारता है और कितना टाइम वो इंडिपेंडेंटली गुजारता है। So we will be able to understand कि how things are going on in the life. Then we will move towards the baseline. Baseline लेने का जो मेन पर्पस होता है वो ये होता है कि हमें ये पता चल सके कि किस किस टाइम के ऊपर बच्चा जो है वो डिप्रेस हो रहा है, उसके थॉट्स क्या हैं और उसके बिहेवियर्स क्या हैं। Here we will go. इसमें आप देखेंगे uh, सबसे पहले डेट, अगर आपने uh, बच्चे को, हम यहाँ पे एक एग्जांपल ले रहे हैं बिस्मा की। अब बिस्मा के साथ हुआ क्या था कि उसके फादर की जो थी वो डेथ हो गई थी in a car accident. So it is an unnatural death थी, चूँकि ये कार एक्सीडेंट में हुई है। तो बिस्मा को जब फादर की डेथ हुई है तो उसने क्या, उसके जो बिहेवियर था या उसका जो मूड था वो सैड था और जो उसका बिहेवियर था वो क्राइंग का था, ठीक है। और उसके जो जहन में थॉट चल रहे थे वो ये थे कि I can't live without my father.
और जो उसके इमोशन की इंटेंसिटी थी that is like a 98 percent. और जो क्राइंग बिहेवियर उसका आ रहा था वो एक दिन के अंदर नौ दफ़ा जो था वो ट्वेंटियथ को रिफ्लेक्ट हुआ या रिप्रेजेंट हुआ। उसके बाद आप अगर ट्वेंटी सेकेंड को देखो तो बिस्मा जो थी वो स्कूल नहीं जाना चाह रही थी and she was like mourning on his father, और उसका जो मूड था वो बहुत ज़्यादा लो था और उसने अपनी फ्रेंड्स के कहने के बावजूद she didn't go to school, ठीक है, तो she refuse to go to school. और उसका जो थॉट पैटर्न था वो ये था कि I can not continue my studies further, तो इस किस्म का थॉट पैटर्न था। और अगर हम उसके इमोशन की इंटेंसिटी देखें यानी उसके लो मूड की इंटेंसिटी देखें तो वो नाइन्टी सिक्स परसेंट थी। और उसको कितनी दफ़ा कन्विंस करने की कोशिश की और उसने कितनी दफ़ा उस चीज़ को रिफ्यूज़ किया, that is for the seven times, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं जो कि हमें ये बताती हैं कि किन किन इवेंट्स के ऊपर जो बच्चा है वो सैड फील करता है और उस वक़्त उसके क्या थॉट प्रोसेस होते हैं और उसका बिहेवियर क्या होता है। This thing will help us to understand the case और हमें उसकी कॉज भी और उसकी मैनेजमेंट प्लान को डिज़ाइन करने में हेल्प मिलती है। Thank you.